Hello everyone, welcome back in your YouTube channel RK Rai Sir. So my dear students, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल RK Rai Sir पर। ठीक है, सो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, क्योंकि ये वीडियो बहुत मस्त होने वाली है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम 5.2 का बताने वाले हैं और इस क्वेश्चन के 99% एग्जाम में आने के चांस हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। किस पे सेट करना है आपको? ऑल पर, ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। लाइक करना ना भूलिएगा और दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए तो हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन को देख लेते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 10 है प्रश्नावली 5.2 का कि किसी जो हमारा प्रश्न है किसी AP का, आप यहाँ देख पा रहे हैं प्रश्न को, किसी AP का 17वां पद उसके 10वें पद से 7 अधिक है, इसका सार्वंतर ज्ञात कीजिए। माय डियर स्टूडेंट, हमें आप क्या ज्ञात करना है? डी का मान ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? डी का मान ज्ञात करना है। तो चलिए अब हम देर नहीं करते हैं और जो प्रश्न में हमें दिया गया है उसके अनुसार हम प्रश्न को हल करते हैं। तो हल करने के लिए हम लिख लेंगे, इसका सबसे पहले हल लिख लेंगे यहाँ पे। ठीक है, तो हल लिखेंगे और जो हमें दिया गया है वो भी हम लिख लेंगे। दिया है, क्या दिया है वो लिख लीजिए, लिख लेंगे हम। ए सत्रह, ठीक है, दिया है और हमें ए दस दिया है, लेकिन प्रश्न अनुसार क्या है? प्रश्न अनुसार हमें क्या है, प्रश्न क्या कह रहा है? प्रश्न अनुसार जो 17वां पद है, ठीक है, उसके 10वें पद से 7 ज्यादा है, मतलब 17वां पद कितना है? 7 ज्यादा है, तो बराबर करना है दोनों को। तो जो 10वां पद है उसमें हम 7 को जोड़ देंगे। क्या कर देंगे? 7 को जोड़ देंगे। अब हम इसमें इन दोनों पदों का फॉर्मूला लगा देंगे। 17वें पद को हम कैसा लिख सकते हैं? मानक जो हमारी AP होती है उसमें हमने जब इसका इंट्रोडक्शन कराया है तो मानक क्या होता है, जो पद होता है उसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं, मानक पद ए धन सोलह डी ऐसा लिख सकते हैं, बराबर से इस दस ए दस को क्या लिख सकते हैं, ए धन नौ डी, इसको, ठीक है, लिख सकते हैं ना। जिनको समझ में नहीं आ रहा वो कमेंट में लिखें कि सर मुझे ये समझ में नहीं आया कि ये 17 को ए धन सोलह डी और ए दस को ए धन नौ डी क्यों लिख दिया, तो हम आपको अलग से एक समझाने का प्रयास करेंगे। और धन लगा के ये साथ हमें ज्यों का त्यों लिखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि जो एक जैसे पद हैं, जैसे ए ए को एक साइड लाएँगे, डी डी वाले को एक साइड लाएँगे, ठीक है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये हमें दिया गया था, हमने प्रश्न से लिखा, प्रश्न अनुसार जो शर्त थी कि ए सत्रह बड़ा है सात ए दस से, तो ए दस में हमने सात जोड़ दिया ताकि दोनों कैसे हो गए, बराबर हो गए, ठीक है। चलिए जल्दी से कर लीजिए फटाफट से। चलो अब हम पक्षांतरण कर लेते हैं, लाइक टर्म्स को एक साइड कर लेते हैं। तो ए हमारे पास है, ए इस साइड भी था तो ए हमने इस साइड से लाए तो यहाँ माइनस का हो गया। यहाँ हमारे पास सोलह डी था और इस साइड से आया तो नौ डी हो गया माइनस का, बराबर में इस साइड हमारा सात बचा, ठीक है। तो ए में से ए चला गया, कुछ नहीं बचा। सोलह डी में से नौ डी जाएंगे तो हमारे पास सात डी बचेंगे, बराबर से सात डी बराबर हमारा यहाँ कोई चिन्ह नहीं है सात और डी के बीच में, तो इंटू माना जाता है। इंटू से जो इस साइड पद आएगा तो सात के बटे में आएगा, सात बटे सात, सात से सात कट जाएगा तो एक आ जाएगा। तो हमारा जो सार्वंतर है वो एक आ गया। My dear student, हमारे पढ़ने वाले प्यारे से स्टूडेंट्स, ये हमारा उत्तर हो गया, ठीक है, ये हमारा उत्तर हो गया। और ये सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण है, पेपर में आता है, अभी तिमाही पेपर में ये प्रश्न आया था, तो जल्दी से इसको समझ लीजिए और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है वार्षिक परीक्षा की दृष्टि से। चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, ग्यारहवें क्वेश्चन में, अगले वीडियो में। तो दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।